सर्दियाँ शुरू हो चुकी हैं और अब हम सभी के घरों में भरे पराठों के सिलसिले शुरू हो जाएँगे। किसी दिन गोभी का पराठा बनेगा, किसी दिन मूली का, आलू का, मेथी का, बहुत सारे वैरायटी के पराठे हम लोग जाड़ों में खाते हैं। तो आज रसोई के स्वाद में बना है गोभी का पराठा और आप देख सकते हैं कि ये पराठा कितनी अच्छी तरीके से फैला है और स्टफिंग तो बहुत ही मज़ेदार बनी है। Hello foodies, welcome to Rasoi ka Swaad। कैसे हैं आप सब? होप करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। अपना और अपनों का ख्याल रखिए। चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। रेसिपी पसंद आए तो लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करिएगा। आज हम बना रहे हैं बिल्कुल डिफरेंट तरीके से गोभी का पराठा। आप सोच रहे होंगे कि ये गोभी गैस पे क्या कर रही है, तो जी हम बनाने जा रहे हैं एकदम रोस्ट करके, भून करके, और तब हम गोभी का पराठा बनाएंगे। आज जिस तरीके से हम बैगन का भरता वगैरह बनाते हैं तो उसको गैस पे भूनते हैं, बिल्कुल उसी तरीके से आज हम गोभी का पराठा बनाने जा रहे हैं। इससे एकदम स्मोकी तंदूरी वाला फ्लेवर आपकी स्टफिंग में आ जाएगा। तो स्लो फ्लेम पे पहले गोभी को अच्छी तरीके से हम भून लेंगे। आटा तैयार कर लेते हैं। तो हमने परात में आटा डाल दिया है और उसमें थोड़ा सा देसी घी डाल देंगे और थोड़ा सा नमक डाल देंगे। इससे जो पराठे की जो लेयरिंग होगी, जो आउटर वो होगा, आ, उसका कवरिंग होगी, वो थोड़ी सी क्रिस्पी और अच्छी बनेगी और बिल्कुल सादा सा आटा नहीं लगेगा। थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके हमको इसका आटा तैयार करना है। आटा लगाते टाइम आप ध्यान रखिएगा कि इसका आटा बिल्कुल सॉफ्ट हमको गूंथना है और रेस्ट करने के लिए अच्छी तरीके से रख देना है। देखिए कितना सॉफ्ट आटा हमने तैयार किया है और इसको हम रेस्ट करने के लिए रख देंगे और जब हम दोबारा इसको बनाने के लिए जाएंगे तो दो तीन बार और अच्छी तरीके से रब कर लेंगे तो बिल्कुल चिकना आटा हो जाएगा। जब तक हम अपनी स्टफिंग तैयार करेंगे उतनी देर में ये अच्छे से रेस्ट हो जाएगा। गोभी देखिए हमारी अच्छी तरीके से भुन चुकी है। अब इसको हम कद्दूकस कर लेंगे। तो ये जो मोटा वाला साइड है ना, इसी तरफ से आप कद्दूकस करिएगा, बहुत महीन साइड से कद्दूकस नहीं करिएगा। हमारी गोभी जो है वो कद्दूकस हो चुकी है, हमने इसको घिस लिया है। अब हम इसमें नमक डाल देंगे। तो स्वाद के हिसाब से नमक डालिएगा। ध्यान ये रखना है कि जैसे मैं तुरंत ही इसका पराठा बनाने के लिए जा रही हूँ, अगर आप थोड़ी देर बाद अगर गोभी का पराठा बनाने वाले हैं तो स्टफिंग में नमक एकदम लास्ट में डालिएगा, जिस टाइम आप इसको स्टफ़ करने वाले हो, नहीं तो उसमें से पानी छोड़ने लग जाएगा और फिर आपको स्टफिंग करने में बहुत ज़्यादा दिक्कत होगी। अब हम इसमें थोड़े बेसिक से मसाले डाल देंगे। तो मैंने धनिया पाउडर, गरम मसाला, लाल मिर्च पाउडर और अमचूर पाउडर, थोड़ा सा भुना हुआ जीरे का पाउडर और थोड़ी सी काली मिर्च डाली है। थोड़ी सी काली मिर्च ज़रूर डाल करके देखिएगा, बहुत अच्छा फ्लेवर आया था। खूब ढेर सारी धनिया की पत्ती डाल दीजिए और थोड़ी सी कसूरी मेथी डाल दीजिए। सारी चीज़ों को डाल करके अच्छी तरीके से मिक्स कर लीजिए। इसके बाद मैंने एक पेस्ट तैयार किया था अदरक, हरा मिर्चा और लहसुन का।
वो मैंने इसमें एक बड़ा चम्मच डाल दिया है। अगर आप लहसुन नहीं खाते हैं या कच्चे लहसुन का फ्लेवर आपको पसंद नहीं आता है तो आप उसको हटा सकते हैं, टोटली ऑप्शनल है। आप इसमें सिर्फ हरी मिर्ची और अदरक का पेस्ट डाल सकते हैं, फ्लेवर बिल्कुल उसी तरीके से रहेगा। थोड़ा सा एक लहसुन का पंच होता है वो आ जाता है, तो जिसको पसंद है वो डाल सकता है और नहीं पसंद है और आप नहीं खाते हैं तो उसको हटा भी सकते हैं। सारी चीज़ों को बिल्कुल अच्छी तरीके से मिक्स करिएगा। एक बार फिर से आप लोगों को ध्यान दिला दूं कि अगर आप तुरंत स्टफ़ करने वाले हैं, तुरंत पराठे सेकने वाले हैं, तब आप उसमें नमक डालिएगा, अदरवाइज़ बाकी सारी चीज़ें मिक्स करिएगा, नमक को छोड़ दीजिएगा। जब आप स्टफिंग करने जा रहे हो तब आप उसमें नमक डाल दीजिए। आटा हमारा तैयार हो चुका है, रेस्ट कर चुका है। मैंने दो तीन बार और उसको अच्छी तरह से मल लिया था। रोटी से थोड़ी सी ज़्यादा बड़ी हम लोई लेंगे इसके लिए, और इसके बाद इसकी मीडियम साइज़, बिल्कुल पतली रोटी की तरीके से नहीं बेलेंगे, थोड़ा सा हल्का सा थिक रखता हुआ हम इसको एक बड़ी सी रोटी पहले बना लेंगे। दो तरीके से पराठे आप लोगों को बनाना सिखा रही हूँ, इसमें दोनों ही तरीके से इजी है। इस वाला, ये वाला जो फर्स्ट तरीका है ये थोड़ा सा अच्छा तो बहुत लगता है, लेकिन इसमें स्टफिंग बाहर आपकी थोड़ी बहुत ज़रूर आ जाएगी। तो बड़ी सी रोटी मैंने बना ली और इसके बाद इसमें फिर एक लेयर आप अच्छे से घी या ऑयल जो भी आप पसंद करते हो पराठे में, वो आप एक अच्छी सी लेयरिंग कर दीजिएगा। इसके बाद हमने दो बड़े चम्मच इसमें स्टफिंग डाली है। जिस तरीके की आपने रोटी बनाई है उस तरीके से आप स्टफिंग डालिए और इसके बाद इसको हम इस तरीके से फैला लेंगे अच्छी तरीके से। और इसके बाद हम इसका लच्छा पराठा टाइप का बनाने के लिए जा रहे हैं। तो इसको स्टफिंग ऐसी फैलाने के बाद इसको हम रोल कर लेंगे। जैसे हम स्टफ लच्छे पराठे में रोल करते हैं उस तरीके से हम रोल कर लेंगे और फिर जैसे वीडियो में दिखाया जा रहा है उस तरीके से हम गोल घुमा करके इसको ऊपर से टक कर लेंगे। बराबर में नहीं करिएगा, ऊपर से करिएगा। बराबर में करिएगा ना तो जब हम सेकने लग जाएंगे तो आपका पराठा खुलने लग जाएगा या फटने लग जाएगा। थोड़ा सा पहले हाथ से दबा लीजिएगा और उसके बाद इस पर बेलन लगाइएगा। थोड़ा सा हाथ से फैलाने से ये होगा कि आपकी स्टफिंग अच्छी तरीके से फैल जाएगी तो आपके पराठे का फटने का कम रहेगा। वैसे ये पराठा थोड़ा सा फटेगा क्योंकि जो गोभी है ना वो थोड़ी सी हार्ड होती है तो वो फटेगी ही फटेगी, चाहे आप जितनी अच्छी तरीके से इसमें वो करें। बस इस तरीके से हम इसको बेलेंगे और इस तरीके से जब आप स्टफिंग करेंगे ना, दोनों ही तरीके से जो मैं आप लोगों को अभी बताने जा रही हूँ, दोनों तरह से बहुत अच्छी तरीके से आपके पूरे पराठे में स्टफिंग फैल जाएगी। तो लोहे के तवे को मैंने अच्छी तरीके से गर्म कर लिया है। आ, मुझे ऐसा लगता है कि जो पराठे वगैरह होते हैं अगर आप लोहे के तवे पे बनाएं तो वो ज़्यादा अच्छे सिकते हैं नॉन स्टिक के बजाय। तो तवा अच्छी तरह से गर्म हो गया था तब मैंने उस पर डाला है। देखिए मैं दूसरा तरीका दिखाती हूँ। तो उसमें मैंने क्या किया है, दो रोटियाँ बना ली हैं। जिस तरीके से पहले एक रोटी बनाई थी ना, उसी तरीके से दो रोटी बना ली है। स्टफिंग रखी है, उसी तरीके से घी लगा लिया था, स्टफिंग रखी है और इसके बाद इसको जो है हम ऊपर से एक और रोटी से चिपका देंगे, बिल्कुल ढक देंगे और फिर हल्का सा बेलन और चला देंगे जिससे कि स्टफिंग दोनों ये रोटियाँ आपस में अच्छी तरीके से स्टिक हो जाएँ।
ऐसा करने से भी आपकी इस तरीके से अगर आप बनाएंगे ना तो आपकी स्टफिंग बिल्कुल भी बाहर नहीं निकलेगी। जैसे वो लच्छा पराठा हमने बनाया था तो उसमें चांसेस होते हैं कि आपकी स्टफिंग थोड़ी बाहर निकलने लग जाए। ऐसा बनाएंगे तो आपकी स्टफिंग बिल्कुल बाहर नहीं निकलेगी। लेकिन जो ये लच्छा पराठे वाला पराठा आप बना रहे हैं ना, इसको थोड़ा सा मोटा रखिएगा, पतला मत बेलिएगा उसको। पतला बेलिएगा तो बिल्कुल फटने लग जाएगा। किनारों पे अगर आप घी या तेल स्प्रेड कर देते हैं ना तो उससे और ज़्यादा क्रिस्पीनेस आ जाती है पराठे में। और पराठे को थोड़ा मीडियम फ्लेम पे करिएगा, क्योंकि इसमें आपने गोभी स्टफ़ की है और केवल हमने गोभी को रोस्ट किया था, तो मतलब पराठे में कच्चापन ना लगे, इसलिए आप इसको बहुत तेज़ आंच पे नहीं सेकिएगा। और गोभी के पराठे मेरे फ्लेवर के हिसाब से और मेरे घर में सबको थोड़े से क्रिस्पी से अच्छे लगते हैं, तो हमने इसको लो से मीडियम फ्लेम रखते हुए इसको सेका है। अगर आपके यहाँ बिल्कुल सॉफ्ट पराठे खाए जाते हो तो आप इसको मीडियम से हाई फ्लेम पे सेक सकते हैं। लो से मीडियम सेकने पे थोड़ा क्रिस्पी सेकेंगे और मीडियम से हाई सेकने पे ये जो है सॉफ्ट बनेंगे। ये देखिए कितने ज़बरदस्त पराठे हमारे लग रहे हैं और बहुत अच्छी तरीके से सेक गए हैं। आइए अब हम दूसरा पराठा भी सेक लेते हैं। बिल्कुल उसी तरीके से अच्छी तरीके से दोनों तरफ से घी लगाते हुए मैंने इसको जो है कोल्ड प्रेस सनफ्लावर ऑयल में सेका है। आप चाहें तो, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि पराठे वगैरह थोड़े से ऑयल में ज़्यादा घी के बजाय, आपका मन करे तो आप इसको घी में भी सेक सकते हैं। अब हम इसको खा करके दिखाते हैं कि ये कितनी अच्छी तरीके से पूरे में स्प्रेड हुआ है और बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही अच्छे पराठे बने थे। तो फ्रेंड्स, होप करती हूँ कि आज की ये रेसिपी आपको अच्छी लगी होगी। आप भी इसी तरीके से पराठे बना करके देखिएगा, बहुत ही स्मोकी फ्लेवर और बहुत ही टेस्टी ये पराठे बने थे। तो एक बार इस तरह से पराठे ज़रूर बनाइएगा। फिर मिलती हूँ एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you.